मैंने बता दिया कि खड़गे साहब ने खड़गे साहब ने अपना स्पष्टीकरण दिया।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कह रहे हैं कि मुद्दों की कमी है, इसलिए कांग्रेस को इस तरह का बयान देना पड़ रहा है। क्या जाने अनजाने या चाहे अनचाहे में खड़गे जी ने ऐसा बयान दे दिया है जिसका ओबीसी वोटबैंक पर असर हो सकता है और इससे कांग्रेस को नुकसान उठाना पड़ सकता है? त्रिपाठी जी।
देखिए विवेक जी, मुझे लगता है कि भारतीय राजनीति में कभी भी जो नायक रहता है उसको अगर कोई अपमानित करता है, उसके खिलाफ अपशब्द कहता है, तो कभी उसको लाभ नहीं मिलता है। स्वतंत्रता के बाद से चाहे जो पार्टी सत्ता में रही हो, चाहे जो प्रधानमंत्री रहा हो, अगर उसके विरुद्ध चुनावी माहौल में या बिना चुनावी माहौल के भी अगर कोई उल्टे सीधे बयान देता है, गालियां देता है, अपमानित करने का प्रयास करता है, तो उसको हमेशा नुकसान होता है। लेकिन यहां तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर विशेष करके चुनाव के समय कांग्रेसी नेता ये सब कहते हैं। अब यह भी समझ में नहीं आता कि अगर कोई और होता तो चलो ठीक है, अभी तक बीच में मजाक चलता था कि दिग्विजय सिंह कहीं वो भाजपा से तो नहीं मिले हुए हैं, कोई मजाक करता है कि अच्छा राहुल गांधी जी प्रचार शुरू कर रहे हैं कि नहीं भाजपा के लिए। कांग्रेस पार्टी को सोचना चाहिए कि अगर उनके सभी नेता, और खड़गे जी अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका अपना गृह प्रदेश है, वहां वो इस स्थिति में पहुंच गए कि नरेंद्र मोदी को जहरीला सांप कह दिया। अब उसके बाद भले वो कोई सफाई दे कि हम विचारधारा को कह रहे हैं, भाजपा को कह रहे हैं या किसी को कह रहे हैं, तो क्या किसी को भी इस तरह से जहरीला सांप कहना लोकतंत्र में ये उचित है?
जी।
और निश्चित तौर पर भाजपा के जिस विधायक ने कहा है सोनिया गांधी के लिए विषकन्या, वो भी तुरंत उसके खिलाफ अनुशासनहीनता की कार्रवाई करनी चाहिए भारतीय जनता पार्टी को। लेकिन सवाल ये कि ये प्रतिक्रिया में आया बयान है और चुनाव के समय नरेंद्र मोदी पर दिया बयान असर करता है, ये हम पहले भी देख चुके हैं और भाजपा उसको भुनाने की कोशिश करेगी ही करेगी।
ठीक है, मैं आशुतोष वर्मा जी के पास जा रहा हूं। विपक्ष के पास क्या मुद्दों की कमी है आशुतोष जी? चुनाव दर चुनाव इस तरह के बयान दिए जाते हैं। अभी 2022 में उत्तर प्रदेश का चुनाव हो रहा था तो अखिलेश जी के एक बयान की बड़ी चर्चा हो गई। प्रधानमंत्री वाराणसी गए हुए थे तो अखिलेश जी ने कह दिया कि अंतिम वक्त में वहीं रहा जाता है। हालांकि बाद में उन्होंने सफाई पेश की, उन्होंने कहा कि मैं प्रधानमंत्री के लंबी उम्र की कामना करता हूं। और उसके बाद 2022 के उत्तर प्रदेश के चुनाव में जो हुआ वो सबने देखा। आप लोग जीत को लेकर आश्वस्त थे, लेकिन वहां गेम ही पलट गया। आशुतोष जी।
अब विवेक जी देखिए, मैं अभी बात सुन रहा था और जफर भाई ने बड़ी अच्छी बात बोली कि भारतीय जनता पार्टी डिसिप्लिन्ड पार्टी है और डिसिप्लिन सैनिकों की पार्टी है। तो ये वही डिसिप्लिन पार्टी है जिसमें विधायक और सांसद एक दूसरे के ऊपर जूते और चप्पल चलाते हुए पूरी दुनिया ने देखा, सिर्फ देश ने नहीं, और भरी मीटिंग में देखा। तो इतनी डिसिप्लिन वाली पार्टी को तो भगवान ही बचाए। ये वही डिसिप्लिन पार्टी है जिसके नेता के पुत्र ने खुलेआम किसानों के ऊपर जीप से रौंदा और आज भी देश का गृह मंत्री है। ये वही डिसिप्लिन पार्टी है जिसके बड़े सांसद में, बड़े रसूखदार सांसद के ऊपर देश में स्वर्ण स्वर्ण पदक जीतने वाले हमारी बेटियां धरने पे बैठी हैं और देश की कोई भी सरकार या पुलिस उनके ऊपर एफआईआर करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रही।
लेकिन यहाँ पर बयानों की बात करी है तो मुझे लगता है कांग्रेस को इस तरीके से बयानों से बचना इसलिए चाहिए कि इससे चुनाव पे तो फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और उनके भारतीय जनता पार्टी के जो चाहने वाले हैं वो इस बात पे खुश होते हैं कि चलो अच्छा हुआ अब अडानी और अंबानी पे बात नहीं हो पाएगी, चलो अच्छा हुआ अब सत्यपाल मलिक जो गवर्नर है पुलवामा की बात कर रहे थे वो बात नहीं होगी, हम कुछ दिन तक इस तरीके डिबेट करते रहेंगे, बातों को डिरेल करते रहेंगे, महंगाई बेरोजगारी की बात कोई नहीं पूछेगा, लगभग इसी पे काम चलता रहेगा।
जी।
तो मुझे लगता है कि चुनाव में इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ऐसी चीज़ों को लपकने के लिए तैयार है। वो एक बार बोलेगी तो और कम से कम दस दिन तक न्यूज़ चैनल में देखिए चलता रहेगा। कल से चल रहा है, मुझे नहीं लगता इसके अलावा कोई और राष्ट्रीय चैनल किसी और पे बात कर रहा है। निकाय चुनाव उत्तर प्रदेश का चल रहा है, पिछले डेढ़ महीने से अतीक ही अतीक चल रहा है। तो मुझे लगता है कि विपक्ष को इस बात को समझना चाहिए कि ये सब ऐसे ही नहीं हो रहा है, ये सब क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या साजिश है, इससे बचना चाहिए।
अच्छा।
India TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।